So welcome back to my INDIANOS CLASSESS YouTube channel. So आप बहुत टाइम से मेरे वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे। अगर आपको वीडियो चाहिए तो बेल आइकन का ऑल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए। अब यहाँ से आगे आपको पूरे मैथमेटिक्स के लास्ट तक, बोर्ड के एग्ज़ाम तक आपको सारे चैप्टर यहाँ यूट्यूब चैनल पर मिलेंगे। ओके, अगर आपको क्लास में नहीं समझता है तो आप यूट्यूब चैनल का यूज़ कर कर इजीली समझ सकते हैं। सो हम आज देखेंगे linear equation and two variable, जो कि part one mathematics part one algebra का फर्स्ट चैप्टर है। ठीक है, हमने लास्ट इसमें देखा था कि वेरिएबल्स एंड कोएफिशिएंट किसे कहते हैं, वो हमने समझ लिया। उसके बाद में हमने देखा कि यह चैप्टर को हम चार मेथड से सॉल्व करते हैं। फर्स्ट है elimination method, सेकंड है substituting method, elimination and substituting method, third one है क्रैमर्स रूल्स, और उसके बाद में फोर्थ है ग्राफिकल्स मेथड्स। ठीक है, तो हम आज देखेंगे elimination मेथड्स का यूज कर कर हम कैसा easily x and y variables कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, सो हमने यहाँ पर लिया एक equation, linear equation and two variables. ठीक है, अभी मैं बता देता हूँ कि जिसकी भी डिग्री वन हो उसे हम क्या कहेंगे, linear equation, और उसमें टू वेरिएबल्स होना चाहिए। हमारे चैप्टर ही हमको बता रहा है कि linear equation and two variables होना चाहिए। ऐसा जब आएगा तो हम कैसे सॉल्व करेंगे इसे, elimination method यूज कर कर। हमें क्या करना है, elimination मतलब इसे काटना। ठीक है, जो सेम वेरिएबल्स दिख रहे हैं एक्स एंड वाई, उससे हम कट करेंगे, उसे हम क्या कहेंगे, elimination method. सो हम यहाँ पर इक्वेशन निकलेंगे x plus seven y is equal to ten, ये हुआ इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पर इक्वेशन नंबर वन देना भूलना नहीं है हमें। Three x minus two y is equal to seven, ये हुआ इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, अभी हमको यहाँ पर सिंगल वेरिएबल्स क्या दिख रहा है जिसके साथ में कोएफिशिएंट वन हो, ठीक है, जो कि वो इनविजिबल होता है, जो भी इनविजिबल वन होता है जिसके वेरिएबल्स के साथ में, ठीक है, उसे हम देखेंगे। यहाँ पर क्या है, सेवन है, सेवन है, वाई के साथ में सेवन है कोएफिशिएंट, और यहाँ सेकंड इक्वेशन में वाई के साथ में माइनस टू कोएफिशिएंट है। ठीक है, यहाँ पर कुछ कट एलिमिनेशन होगा, यहाँ पर कुछ कट होगा क्या, नहीं। हमें यह सोचना है ये टू इक्वेशन में कि हमें यहाँ, यहाँ भी थ्री आ जाए और यहाँ भी थ्री आ जाए। ठीक है, फिर ये सेम हो जाएगा और इजीली कट आउट हो जाएगा। ठीक है, ये कट हो जाएगा, एलिमिनेशन हो जाएगा, फिर हमें इजीली क्या मिलेगा, वाई मिलेगा। ठीक है, देखते हैं फिर हम क्या करेंगे, इसे मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, मल्टीप्लाइंग थ्री। किसे करेंगे? इक्वेशन नंबर वन को, equation number one by three से, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या आएगा? थ्री वन जा थ्री। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जिसके साथ में कुछ नहीं रहता उसके साथ में क्या होता है? वन होता है, जो कि इनविजिबल रहता है, ठीक है। अगर one into three x plus seven into three y is equal to ten into three, यहाँ पर क्या आएगा इसका मल्टीप्लाई थ्री वन जा थ्री एक्स प्लस सेवन थ्री जा twenty one y is equal to ten three जा थर्टी, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर मिला हमें फर्स्ट, सेकंड एंड ये आया थर्ड नंबर का, ओके। फिर हम क्या करेंगे, अभी हमें यहाँ पर थ्री आया है, यहाँ पर भी थ्री आया है, ठीक है। अभी हम यहाँ पर प्लस है और यहाँ पर प्लस है, प्लस का साइन इनविजिबल होता है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, ये हमें एलिमिनेशन करने के लिए हमें सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। सब्ट्रैक्शन इक्वेशन नंबर, ऐसा कुछ नहीं कि पहले ये आ जाए फिर ये आ जाए, ठीक है। सो हम इजीली इसे सब्ट्रैक्शन करने के लिए ऊपर वाला कौन सा लेते हैं, बड़े वाला लेते हैं, ठीक है। ऐसा भी आंसर आपका फाइंड आउट हो जाएगा, बट ठीक है, हम हमारे इजी होने के लिए हम क्या करेंगे, बड़े वाला लेंगे, ठीक है। नंबर थर्ड एंड सेकंड, ठीक है। ये आपको ये स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करने का क्या है, मस्ट बी रिक्वायर्ड है। अगर आप डायरेक्टली ऐसे नंबर वगैरह नहीं डालोगे तो आपका एग्जामिनर मार्क काट सकता है। सो ये आपको भूलना नहीं है, ठीक है। सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लाई, ये सब आपको एग्जाम में प्रॉपर तरीके से डालना है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे। इक्वेशन नंबर थर्ड कौन सा है, three x plus twenty one y is equal to thirty. और सेकंड नंबर वाला इक्वेशन कौन सा है, three x minus two y is equal to seven, okay. फिर हम क्या करेंगे, इसके नीचे एक लाइन मार लेंगे, ओके। आपको लाइन मारना आता होगा, ओके। सो आप यहाँ पर लाइन मार लीजिए। अब यहाँ पर क्या होता है, ये प्लस है, ठीक है, ये माइनस है और ये भी प्लस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने यहाँ पर साइन चेंज नहीं किया तो आपका होल इक्वेशन गलत हो सकता है। सो, इस linear equation and two variables में और अदर कौन से भी आप इस तरह सॉल्व करोगे तो आपको साइन चेंज करना रिक्वायर्ड है। ओके, यहाँ प्लस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस, वेयर is chalk, okay, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सॉरी, यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस, यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस, यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus. Okay, so thirty minus seven, अभी आपको यहाँ पर लेना है प्लस एंड माइनस, क्या होता है, माइनस, थर्टी माइनस सेवन क्या आएगा, ट्वेंटी थ्री। ओके, अभी यहाँ पर ये प्लस है, ये भी प्लस है, यहाँ पर क्या आया था, यहाँ प्लस था और ये माइनस था, इसलिए यहाँ पर सब्ट्रैक्शन हुआ। अगर आपने ऊपर वाला प्लस है और नीचे वाला भी प्लस है तो यहाँ पर क्या होगा, एडिशन होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा, ट्वेंटी थ्री वाई। अगर, अगर यहाँ पर आपने देखा तो ये प्लस है, ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये प्लस है और ये माइनस है। आपको साइन कौन से लेना है, बीच वाले लेना है क्या, नहीं, बीच वाले आपको साइन लेना नहीं है। या आपको प्लस और जो लास्ट वाला है माइनस, इन दोनों के साथ आपको कंपेयर करना है। ओके, सो इसका क्या था, आपको ऑलरेडी कौन से पता है, प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, अगर हमको कौन सी वैल्यू मिल गई, twenty three y is equal to twenty three. यहाँ देखेंगे हम, सॉरी यहाँ पर बोर्ड पूरा भर गया है हमारा, मैं इधर ले लेता हूँ। ओके, हमें क्या मिला अभी यहाँ पर, twenty three y is equal to twenty three. आपको ये कौन से पता ही होगा, अगर ये मल्टीप्लाई में है, इधर आकर क्या होता है, डिवाइड में जाता है। एग्जैक्टली करेक्ट, क्या होता है, y है twenty three divide by twenty three, twenty three one ज़ा twenty three, y is equal to क्या आएगा, वन। अभी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ, कितना परसेंट, एटी परसेंट। अगर हमको वैल्यू x वेरिएबल की मिले या y वेरिएबल की मिले, हमारा जो टेंशन है पूरा खत्म हो जाता है। ये y is equal to one आप कौन से भी इक्वेशन में पुट कीजिए, आपको इजीली अदर वैल्यू मिल जाएगी, जो कि हमें अभी रिमेनिंग है x वैल्यू। तो y is equal to one हम पुट करेंगे, या कि आप इक्वेशन नंबर वन में पुट कीजिए, इक्वेशन नंबर टू में पुट कीजिए, आंसर सेम आएगा। अगर आपको बिलीव नहीं हो रहा है तो मैं एक किसमें पुट करूंगा, आप अदर इसमें पुट कीजिए और कमेंट में आंसर बताइए। ओके, सो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ y is equal to one put in equation, कौन से में लेता हूँ मैं, वन में। ओके, वन में लेता हूँ, यहाँ पर ले लिया मैंने वन में, ठीक है। अभी x y is equal to one है, हमें x की हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है, प्लस सेवन। अभी सेवन के जगह पर हम क्या पुट करेंगे, वन, वन वैल्यू हम पुट करेंगे। ओके, मैं इसे अदर चौक से लिख देता हूँ कि आपको इजीली अंडरस्टैंड हो जाए। Okay, one is equal to ten हम वैसा ही पुट करेंगे क्योंकि इसके साथ में वेरिएबल्स नहीं है। यहाँ पर क्या रहता है, यहाँ पर कुछ नहीं रहता, बिट क्या रहता है यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में वन रहता है, जो कि इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है हमें। ओके, सो यहाँ पर भी आपको कॉन्सेप्ट पता होगी, यहाँ कुछ नहीं रहता, जो भी ब्रैकेट आता है तो ब्रैकेट में क्या आता है, मल्टीप्लिकेशन आता है। ओके, यहाँ पर गलती मत करना। मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर हमको ध्यान रखना पड़ता है कि यह कॉन्सेप्ट कौन सी अप्लाई होगी, ठीक है। यहाँ पर क्या आता है, मल्टीप्लाई आता है। यही आप गलती करते हो, एग्जाम में आपको आता सब है, बट आप छोटी-छोटी माइनर मिस्टेक कर देते हो, इसलिए आपका जो इक्वेशन से जो भी फाइनल वैल्यू जो भी आंसर्स है वो आपका गलत आता है, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, x plus seven into one, seven one जा क्या आएगा सेवन, ठीक है, इज इक्वल टू टेन। यहाँ पर भी आप बड़ी मिस्टेक करते हो, प्लस माइनस। अगर यहाँ पर क्या मेरा ये कौन सी साइड है, लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड है, अगर मैं ये प्लस को राइट साइड में लेके जाऊंगा तो ये माइनस हो जाएगा, अगर मैं राइट साइड में प्लस है और लेफ्ट साइड में लेके आ जाऊंगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। मैं इसे यहाँ पर इस जगह लेके आता हूँ, ठीक है, प्लस सेवन को x is equal to ten minus क्या हो गया यहाँ पर, माइनस हो गया, सेवन इज इक्वल टू यहाँ पर क्या आंसर आएगा, टेन माइनस सेवन। आप सब्ट्रैक्शन तो आपको इजीली आता ही होगा, तो हमारा आंसर आ गया x is equal to three. और लास्ट में हमें कैसा लिखना है इसे, x comma y is equal to three. हमारा क्या आंसर आया था y का, वन। ओके, ये फाइनल हमारा आंसर आ जाएगा। इस तरह आप elimination method को सॉल्व कर सकते हो। Thank you.
तो स्टूडेंट्स हम नेक्स्ट मेथड देखेंगे जो कि है the method of elimination by substitution. Substitution method. Substitution method में हम क्या करते हैं, इसे पुट करते हैं। ओके, एक वैल्यू हम वेरिएबल्स हम लेफ्ट और राइट साइड में लेके जाकर हम पुट करते हैं। सो हम देखेंगे problem five x plus two y is equal to minus three, जो कि हमारा इक्वेशन वन है। नेक्स्ट इक्वेशन है x plus five y is equal to four, ये इक्वेशन है हमारा सेकंड। ओके, सो हम क्या करेंगे, इसे x plus five y is equal to four, जो कि हमें कौन सी मेथड यूज़ करना है, सब्स्टिट्यूशन। हम elimination method से भी इसे आंसर निकाल सकते हैं, बट हमें कौन सी मेथड सीखना है, सब्स्टिट्यूशन मेथड। सो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि जो कि लेफ्ट साइड में जब प्लस साइन है उधर जाकर क्या होता है, माइनस होता है। सो हमें क्या लेना है, x is equal to five plus five y, उधर जाकर क्या होगा, minus five y. Okay, so हमें x की वैल्यू ये मिल गई। अभी हम क्या करेंगे, put x is equal to four minus five in equation number, कहाँ पर पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर वन में, इक्वेशन नंबर वन में। ओके, कौन किसकी वैल्यू, x variables की। तो यहाँ पर क्या आएगा, five four minus five y plus two y is equal to minus three. कौन सी वैल्यू हमने पुट किया है यहाँ पर, x की। ओके, जो कि हमारे पास ऑलरेडी थी। इसे हम कहेंगे सब्स्टिट्यूशन मेथड, जो कि ये पूरी वैल्यू हमने यहाँ पर x की कहाँ पुट की, four minus five y. Okay, फिर हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे, जो भी ब्रैकेट में होता है आपको बॉडमास का रूल पता होगा, तो जो भी ब्रैकेट है उसे हम क्या कहते हैं, मल्टीपल करते हैं। सो फाइव फोर ज़ा कितना आएगा, ट्वेंटी माइनस फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव वाई प्लस, अभी ब्रैकेट पूरा सॉल्व हो गया, फिर प्लस के बाद क्या आएगा, same two y is equal to minus three. Okay, अभी यहाँ पर क्या है, twenty minus twenty five y plus two y. अब ये हम दो टर्म से सेम है, यहाँ पर भी y है और वेरिएबल यहाँ पर भी y है, जो भी सेम होता है हमें क्या, उससे क्या करते हैं हम सब्सट्रैक्शन करते हैं। तो ट्वेंटी वैसा ही रखेंगे हम, twenty five minus twenty five plus two y है। ओके, तो माइनस क्या आएगा यहाँ पर, twenty three, twenty three y. ऐसा क्यों किया मैंने, माइनस साइन क्यों लिया, जो भी बड़ी वैल्यू होती है, जो भी बड़ी संख्या होती है उसका हम साइन यहाँ पर देते हैं। यहाँ पर टू वाई क्या है, छोटी है, इसका हमने नहीं दिया। यहाँ पर जो भी बड़ी होती है उसका ही देना है, is equal to minus थ्री। हमें क्या की वैल्यू फाइंड करना है, y की। ओके, हमें एक वेरिएबल मिल गया है यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, minus twenty three y is equal to, अब ये प्लस था, प्लस ट्वेंटी था, उधर जाकर क्या होगा, माइनस, माइनस थ्री और ये भी minus twenty. Okay, black board पूरा फुल हो गया, मैं इधर लेता हूँ फास्ट में without wasting time. Minus twenty three y is equal to minus three minus twenty, ये क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी थ्री। यहाँ पर भी आप सोचोगे कि यहाँ पर माइनस क्यों दिया, तो यहाँ पर भी क्या है, बड़ा बड़े संख्या की मैंने यहाँ पर साइन दे दिया माइनस ट्वेंटी थ्री वाई। तो यहाँ पर क्या होता है, जो भी मल्टीप्लिकेशन में होता है ये डिवाइड में जाता है। ओके, ये कॉन्सेप्ट आपको एट स्टैंडर्ड में बताई होगी टीचर्स ने। Y is equal to minus twenty three, अब ये माइनस कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर। ओके, माइनस भी इधर लेके आ जाएगा। अगर आप सोचोगे कि प्लस माइनस की तरह ये इधर राइट साइड में जाता है तो प्लस हो जाता है, आप मैंने आपको बताया, पर ऐसा नहीं है। अब डिवाइड में इसका कॉन्सेप्ट चेंज हो जाएगी, यहाँ पर चेंज नहीं होगा। यहाँ पर ट्वेंटी थ्री, ये कट गया, ये कट गया, ठीक है, ये भी कट गया, ये भी कट गया। ओके, कट गया मीन्स ट्वेंटी थ्री वन ज़ा ट्वेंटी थ्री, यहाँ पर क्या आएगा, वन। ओके, वाई, तो हमें क्या है, एक वैल्यू मिल गई तो हमें फट से दूसरी वैल्यू मिल जाती है, जो कि हमारा रिमेनिंग है एक्स। सो वाई हम पुट करेंगे, y is equal to one, put in equation number, कौन सा इक्वेशन में पुट करेंगे हम, इक्वेशन नंबर टू में। अगर आपने नीचे भी पुट किया या इक्वेशन नंबर वन में या टू में भी पुट किया तो आपका आंसर सेम आएगा। तो हम नीचे वाले में पुट करेंगे। So y is equal to कितना है, one, x plus five one is equal to four. तो x अभी यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट लगेगा, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन आएगा और फाइव वन ज़ा five is equal to four, ये प्लस है, इधर जाकर क्या होगा, minus x is equal to four, ये प्लस था, इधर जाकर क्या होगा, minus, x is equal to कितना आएगा, माइनस वन। मैंने ऑलरेडी बताया है आपको कि हमें जो भी बड़ी होती है, जो भी बड़ी वैल्यू होती है उसका हम साइन देते हैं, तो मैंने इसलिए क्या किया है पर माइनस वन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर गलती नहीं होना चाहिए, ठीक है। हम आंसर सॉल्व करते हैं बट गलती कहाँ पर करते हैं, छोटी मिस्टेक हम ये कर देते हैं, इसलिए हमारा मार्क कट जाता है। सो हमें लास्ट में कैसा लिखना है, x comma y is equal to, x की वैल्यू कितनी है माइनस वन कॉमा वाई की वैल्यू कितनी है हमारी one, okay plus one, final.